Lumpy skin disease LSD के Case आने फिर से शुरू। कई इस तरह के जो एरिया हैं जहां पर लंपी स्किन डिजीज़ के जो आवारा पशु हैं उनमें कई इस तरह के Case अब देखने को मिल रहे हैं। तो यदि आप अपने पशु को, आपको पता है ये लंपी स्किन डिजीज़ कितनी खतरनाक है, तो इसके बचाव के लिए पहले ही आप अपने पशु को क्या देना स्टार्ट कर दें जिससे कि पशु में ये लंपी स्किन डिजीज़ ना हो। यदि जब हो जाती है तो आपको पता है कि कितनी खतरनाक होती है और कितना नुकसान आपके पशु में करती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, लंपी स्किन डिजीज़ कैसे बचाना है और यदि हो जाए तो किस तरीके से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। वीडियो छोटे बनाई गई है, चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन में आपको पता है कि चैनल पर सही सटीक और साइंटिफिक मेथड से जानकारी दी जाती है। कोई भी जिस तरह की बीमारी यदि फील्ड के अंदर है तो आपको तुरंत वीडियो लाई जाती है। कोई भी इस तरह के Case, बैक्टीरियल, वायरल, अंदर फंगल इन्फेक्शन कोई भी आए तो तुरंत आपको वीडियो दी जाती है। देखो, यदि लंपी स्किन डिजीज आपको देखा होगा कि पशुओं की शरीर की चमड़ी पर छोटे छोटे दाने से उभर आते हैं, गांठें से बन जाती हैं पूरी बॉडी के ऊपर, और जिससे क्या है कि पशु खाना पीना छोड़ देता है। ये बहुत ही खतरनाक बीमारी होती है। इससे पशु की डेथ भी बहुत ज़्यादा होती है, पशुओं की इम्यूनिटी डाउन हो जाती है, दूध देने वाले पशु में दूध की मात्रा चली जाती है और जो पशु ज़्यादा दूध देने वाले पशु हैं उनकी डेथ भी हो गई है। बहुत इस तरह के जो Case हमने देखे हैं लंपी स्किन डिजीज़ के जो एक बार आई थी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो इस तरह की बीमारी से बचने के लिए आप अपने पशु की इम्यूनिटी बढ़ाना है, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना है। जब तक पशु की इम्यूनिटी नहीं बढ़ेगी तो आप इस तरह की बीमारी से आप अपने पशु को नहीं बचा सकते। तो इसलिए जिन पशुओं की इम्यूनिटी डाउन है या जो पशु कमज़ोर हैं या जो दूध देने वाली ज़्यादा गाय भैंस है जो ज़्यादा दूध देती हैं, जो बार बार जो कई बार बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्टेड होती हैं, तो उनके लिए आप इम्यूनिटी बढ़ाएं। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए आप तो जिस प्रकार से डोरामेक्टिन या आइवरमेक्टिन साल से एक तो उनकी डिवर्मिंग करवा लें, कोई भी हाईटेक टेबलेट है उनसे उसकी डिवर्मिंग करवा दें, और साथ साथ में आप उसकी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए जो नीम का उपयोग करें, आप अपनी जो गाय भैंस है उनको नीम खिलाएं, नीम की पत्तियां खिलाएं, ताकि नीम की पत्तियां खिलाएंगे तो किसी भी तरह के जो इंटरनल पैरासाइट है वो किल होंगे। इंटरनल पैरासाइट किल होंगे तो आपकी जो गाय भैंस है उनकी इम्यूनिटी बढ़ेगी। तो नीम का उपयोग ज़्यादा करें जितना हो सकता है। साथ में इम्यूनिटी बढ़ाने वाले जो प्रोडक्ट आते हैं मल्टीविटामिन्स, आप जो पशु कमज़ोर हैं, ज़्यादा दूध देने वाली गाय भैंस हैं, तो उस स्थिति में आप उन्हें मल्टीविटामिन्स जिसके अंदर vitamin A, D three and biotins हो, उस तरह के मल्टीविटामिन आप अपने पशु में प्रयोग कर सकते हैं। जिस तरह से मल्टी स्टार है, वाइटम एच है, इनका उपयोग कर सकते हैं जो पशु कमज़ोर है, दूध देने वाले पशु हैं, ताकि उनकी इम्यूनिटी बढ़ेगी। यदि पशु की इम्यूनिटी बढ़ेगी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, तो आपका पशु इस तरह की बीमारी से ग्रसित नहीं होगा, होगा तो भी कोई दिक्कत आपके पशु में देखने को नहीं मिलेगी। इसी तरह से विटामिन सी का उपयोग करें। विटामिन सी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। विटामिन सी के लिए आप अपने पशुओं को जिस प्रकार से कोई भी है नींबू दे सकते हैं या विटामिन सी के इंजेक्शन आप अपने पशुओं को लगा सकते हैं, इतने महंगे नहीं आते हैं। पंद्रह से बीस एम एल आप अपने पशु को विटामिन सी के इंजेक्शन दस दिन पंद्रह दिन में आप अपने पशु को बीच बीच में ये लगाते रहें। लिवामाइसोल इंजेक्शन आता है, वो इम्यूनिटी बढ़ाता है, वह इंजेक्शन आप अपने पशु में लगा सकते हैं, जिससे कि आपके पशु की इम्यूनिटी बढ़े। होने से पहले आप अपने पशु में प्रयोग कर सकते हैं। आप अपने पशु को जिस प्रकार से फिटकरी है उसका उपयोग कर सकते हैं। पशु को फिटकरी का पानी पिलाएं, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जैसे रात को भिगो दिया और तो उनका पानी है, जैसे एक लीटर आप जिस प्रकार से एक के जी फिटकरी लेके आ गए और उसको पंद्रह से बीस लीटर पानी में भिगो दिया। सुबह सुबह आप अपने पशुओं को एक लीटर दो लीटर आप अपने पशुओं को पिलाते रहें, जिससे क्या है कि आपके पशुओं की इम्यूनिटी बढ़ती रहेगी, पशु सेफ रहेगा। तो इस तरह से आप अपने पशुओं को, लेकिन जो प्रेगनेंसी स्टेज में है उनको आपको ये फिटकरी है इनका उपयोग नहीं करना है, अन्यथा जो मैंने आपको बताई है उन सभी में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो इस तरह से आप Lumpy Skin Disease से आप अपने पशुओं को इस कहर से बचा सकते हैं। ये सावधानी आपको रखना जरूरी है। ये सावधानी रखेंगे और ये आप अपने पशुओं को देते रहेंगे तो आप अपने पशु बचा सकते हैं। इसी तरह से एक्सटर्नल पैरासाइट हैं, जिस प्रकार से जू है, चिचड़ है, मक्खी है, मच्छर है, इनसे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इनसे ही आपकी जो पशुओं में ये Lumpy Skin Disease एक से दूसरे में फैलती है। तो इन पशुओं के बचाने के लिए आप अपने पशुओं को नीम की पानी से नहलाएं जितना हो सकता है, ताकि आप अपने पशुओं को इस तरह की दिक्कत देखने को न मिले। या जिस तरह से आपको जो जू चिचड़ किलने के लिए जो आती हैं, ब्यूटॉक्स है या अदर आती हैं, उस दवा का भी आप उपयोग कर सकते हैं, जिससे कि आपके पशु के जू चिंचड़ न लगे। उन दवाओं का उपयोग करें ताकि पशु में, या उनका छिड़काव भी कर सकते हैं। एक लीटर पानी में दो से तीन एम एल आपने वह डाल दी और उसका आप उसका छिड़काव भी कर दें। यदि शरीर के ऊपर छिड़काव कर देंगे तो इससे क्या होता है कि उसको एक्सटर्नल पैरासाइट हैं, जैसे जू है, चिचड़ है, किलनी है, मक्खियाँ हैं, वह आपके पशुओं के पास नहीं आएंगी यदि आप इनका उपयोग करते हैं। तो एक्सटर्नल पैरासाइट के लिए आपको जो मैंने बताई है ये आप अपने पशुओं में उपयोग करें, सबसे बेस्ट और बेटर रिजल्ट मिलेगा। तो Lumpy Skin Disease LSD जो वायरल डिजीज़ है, बहुत ही खतरनाक बीमारी है। जिन पशुओं में हो गई उन पशुओं के लिए बहुत ज़्यादा नुकसान है। यदि जिन पशुओं को बचा लिया तो ये देख ले कि आप अपने पशुओं को किसी भी तरह की बड़ी दिक्कत से बचा सकते हैं। अन्यथा दूध देने वाले पशु हैं उनमें दूध की मात्रा तो डाउन होती होती है, साथ में पशु की इम्यूनिटी भी डाउन हो जाती है और इम्यूनिटी जिन पशुओं की डाउन होती है उन केस के अंदर इस बीमारी से सबसे ज़्यादा डेथ होती है जो कि जिन एरिया में हुई है। अब इस तरह के कमेंट्स भी आ सकते हैं कि सर जिन पशुओं में Lumpy Skin Disease हुई थी उनमें क्या वापस आ सकती है क्या? जिन पशुओं में Lumpy Skin Disease हुई थी और उनका आपने ट्रीटमेंट करवा लिया, वह जो गायें हैं बच गई हैं, तो उनमें क्या होता है कि इस तरह की इम्यूनिटी उसके शरीर के अंदर पैदा हो जाती है, लेकिन फिर भी उनमें दस से पाँच से दस परसेंट वापस होने के चांस रहते हैं, अन्यथा बहुत कम चांस हैं उन पशुओं में Lumpy Skin Disease के। जिन पशुओं में हो चुकी है उनको दोबारा होने में कम चांस लगेंगे, क्योंकि उसके अंदर इम्यूनिटी इस तरह की पैदा हो चुकी है उस वायरस के प्रति। लेकिन फिर भी कई इस तरह के Case हैं जो होने के बाद में भी पशुओं में फिर से Lumpy Skin Disease हो गई है, लेकिन उन पशुओं में इतना जोर नहीं देगी जितना पहले दिया था। तो इसके बचाव के लिए आपको क्या करना है, इसके बचाव के लिए आपको उनमें टीकाकरण करवा लें। एक तो आप उनका सभी का टीकाकरण करवा लें, आप जितने जो पशु अस्पताल हैं उन पर आप जाएं और वहाँ पर आप अपने वेटरनेरियन से उनसे सलाह लें और उनका वैक्सीनेशन करवाएं। देखो, टीकाकरण सभी जगह होता है, सभी जगह इस बीमारी का टीकाकरण हो रहा है, तो आप उनका टीकाकरण वैक्सीनेशन करवा लें। वैक्सीनेशन ही एक ऐसा उपाय है जो इस तरह की बीमारी से आप अपने पशुओं को बचा सकते हैं। तो वैक्सीनेशन करवा लेंगे तो ये आपके पशु में बीमारी होगी नहीं। तो आप जितने जो पशुपालक हैं, यदि आपने टीकाकरण नहीं करवाया है Lumpy Skin Disease से, तो आपके पशु में फ्री में आप अपने पशु में जो पशु चिकित्सक हैं जहाँ पर जो वेटरनेरियन के, वहाँ पर जाएं और उनसे आप टीकाकरण करवाएं। पशु अस्पताल में जाएं, जो सरकारी अस्पताल हैं, आप आसानी से वह उनका आपके पशु का टीकाकरण कर देंगे और आप अपने के पशु इस तरह की बीमारी से बच जाएंगे। लेकिन साथ साथ में जो मैंने बताया कि एक तो डिवर्मिंग, एक एक्सटर्नल पैरासाइट के लिए आप अपने पशुओं को, एक नीम है वह आप अपने पशुओं को देते रहें ताकि आपके पशु में किसी तरह की दिक्कत न हो। एक पशु की इम्यूनिटी बढ़ती रहे, पशुओं की इम्यूनिटी डाउन हो, तो इसके लिए आप अपने पशु को अच्छे मल्टीविटामिन्स, मिनरल्स, ये आप अपने पशुओं को विटामिन सी, लिवामाइसोल हाइड्रोक्लोराइड, इस तरह के जो इंजेक्शन है वह आप अपने पशुओं को देते रहें बीच बीच में, यदि आपका पशु स्वस्थ है तो भी, ताकि आपके पशु में दिक्कत ना हो। इंजेक्शन भी ना लगाएं तो विटामिन सी के कोई भी लिक्विड आते हैं उनका उपयोग कर सकते हैं, जिसके अंदर कई इस तरह के मल्टीविटामिन होते हैं, इसमें विटामिन सी भी आता है। और जिस प्रकार से ऑक्सीक्लोजन है, लिवामाइसोल हाइड्रोक्लोराइड के बहुत इस तरह के लिक्विड भी आते हैं, उनका भी आप उपयोग करके पशुओं को इस तरह की बीमारी से बचा सकते हैं। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक हैं, वेटरनरी, उनके साथ शेयर कर दें, ताकि यदि पशु में यदि बीमारी हो भी जाए तो उसे भी बचा सकें, यदि न हो तो उसे भी बचा सकें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।